तो दोस्तों आज कोन बनेगा करोणपती सीजन 12 जो है का आज 20 मई 2020 को इस सीजन का 12 जो सवाल है क्वेस्टन नमबर 12 वह पूचावे हैं क्वेस्टन अंग्रेजी में है सर्कल स्टाइल और स्टैंडर्ड स्टाइल आर टू वैरियंस अप विच स्पोर्ट ऑप्शन ए कबड़ी ऑप्शन बी वालीबॉल ऑप्शन सी खोखो और ऑप्शन डी है बास्केट बॉल हिंदी में अगर हम पूचे तो सर्कल स्टाइल एंड स्टैंडर्ड स्टाइल किस खेल के दो प्रकार है कबड़ी, हॉलीबॉल, खोखो, बास्केट बॉल दोस्तो इस प्रशन का सही उत्तर जो है वह है ऑप्शन ए, कबड़ी, जी हाँ दोस्तो कबड़ी एक ऐसा खेल है जिसमें जो स्टैंडर्ड स्टाइल है वह एक जो हम टीवी बगरे पर मैचेश देखते हैं वह होती है स्टैंडर्स्ताईल जो बोक्स या चौकeurs रेक्टैंडर्ड्डर मतलब जो चौकु बॉक्स जैसे एर्णि में खेला जाता है frum दोसकते और स्टैंडर्स्ताईल जो हम जंरल ऊगेरे मेंग उगरे में खेलते है और विच में खिलारी खेलते हैं उसे circle style कहीते हैं तो आप इस प्रशन का उत्तर option A दे सकते हैं मैं खुद आपके सामने option A को log भी कर रहा हूँ आप देख सकते हैं यह मैंने option A को log किया option A को select किया हूँ मैंने यह select होने के बाद यह देखिए अभी select होने में जोड़ा समय लगा नेट के वज़ा से तो यह जो है option A इसका सही जवाब है खोखो, basketball, volleyball नहीं है बिल्कुल भी कबड़ी option A बिल्कुल सही जवाब है इसे हम submit भी कर रहे हैं देखिए हम आपके सामने submit भी कर रहे हैं अगर गलत answer होता तो कभी भूल के लिए हम इस answer को submit नहीं करते हैं हमने आपके सामने भी submit भी किया हम देखते है कि जो thank you का banner है वो आ चुका था अभी जो है हम एक काम और करेंगे हम वो answer जो है आपको दिखा भी देते हैं यहां आप Wikipedia पर देख सकते कबड़ी का page है हमने कबड़ी खेल का page दिखा हुआ है और इसके जब बीच से थोड़ा साँ जब आप स्क्रॉल करेंगे तो आपको यहां पर variance game के दिखाई प्रकार और यहां पर आपको साब दिख रहा है standard style यह दिखिए जैसा कि हमने कहा तक यह court में खेला जाता है और जो नीचे अगर आप स्क्रॉल करोंगे तो circle style आपको दिखेगी यह जो है यह जनरली किसी गाव अगरे में देखिए circle इस तरीके से आपको picture में दिख रहा दे सकते हैं SMS के जरिए अगर आपको उत्तर देना है तो आपको केली सी type करना है space देना है उसके बाद में option A type करना है कि आज का उत्तर A सही है कबड़ी और space देना है उसके बाद आपकी उम्र टाइप करनी है जितनी उम्र आपकी 1 मई 2020 को पूरी हुई है वह उम्र टाइप क कुछ पूरी हुई है